हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूटीब चैनल टाइम टू टाइम स्टडी में सब्सक्राइब करें लाइक करें बेल आइकन जरूर दबाए ताकि आपको सारा नॉटिफिकेशन मिलता रहे और पसंद आए तो जरूर लाइक करें तेलिए आगे बढ़ते हैं ज जो जहरकन के विद्यार्थियों के लिए आगे बढ़ते हैं साथी साथ इसे आप सीटेट के लिए भी पढ़ सकते हैं देखते हैं कि आज का थियोरी क्या क्या है जैसे कि 6 नंबर तक हम लोग डिसकर स्कस चुके हैं आज 7 नंबर विकास की विभिनता विकास में व्यक्तित और अपने आसपरोस में महसूस भी किये होंगे आठवा नंबर देखे तो विकास के परते का वस्ता में कुछ समाजिक परतियास्थाय होती हैं परतेक सभ्यता एवंग संस्कृति के बच्चों में किसी खास उम्र में कुछ विसेज गोनाता है इसलिए परते का वस्ता में बच्चों में समाज के अलग-अलग भासा या इच्छाय होती हैं विकास की परते का वस्ता में कुछ अंतर नहीं कटनाईयां भी होती हैं कौन-कौन सी कटनाईयां होती है तो बच्चों का उत्रतर विकास में विकास ये समाने पर किरिया है लेकिन परियावरन कारणों के क कारण गरंतियों के कारण बच्चों में बहुत सारे बाधाई आती हैं तो बच्चों को अगर उचित वातावरन नहीं मिल पाता है तो विकास में ये बाधा की रूप में कारिय करती है आप अपने घर में माहुल ठीक नहीं रखेंगे लड़ते जगरते रहेंगे तो आपके घर में जो बच्चे होंगे वो भी यही चीज़ सिखेंगे आगे भी जाके तो आपको कहीं ये चीज़ परबल दिखने को मिलेगी और आगे बढ़ते हैं तो कभी-कभी आंतरी गरंतियों के सराव में गरबड़ी के कारण भी विकास में बाधा उत्पन होती है कभी-कभी क कुछ कारण ऐसी हो जाती है जिसके कारण भी विकास में पाता होती है और वह अंतरी गरबड़ी या गरंतियों में कुछ चीज़ों का सराव जो होना होता है आगे देखते हैं विकास के परतीक आउस्था में सुकसांथी-परकार नहीं होता है परते काउस्ता में उससांगती एक प्रकार नहीं होता, दो वरस तक के बच्चों में समान रूप से तनाव मुक्त रहते हैं, हम देखते हैं कि जन मसे लेकर जब तक बच्चे दो वरस तक कहने हो जाते हैं, तब तक वो तनाव मुक्त रहते हैं, उसके बाद से उन लोगों को स्कूल भेजो ये सलिबस कंप्लेट कराओ रिजल अच्छा लाओ माबाप का उसको डांट फरकार और बहुत सारे चीज़ें ऐसी मतलब ऐसा चीज जहलना पड़ जाता है बच्चों को कि उसके बाद उसका जीवन एक तनाव पूर लाइफ में चला जाता है उसके बाद तो औ अच्कल के विद्यारती बहुत अच्छे तरह से जानते हैं हम पड़ रहे हैं क्योंकि हमरे घर में किसी ना किसी प्रकार का तनाव जरूर है या मैं खुद में तनाव मसूस कर रहे हैं आर्थिक तनाव हो गया कुछी भी तरह का कष्ट उस सब को चीज़ करने के लिए हम न रहता है क्योंकि इस बीच में भी ज्यादा कुछ नहीं होता है सिर्फ पढ़ाई का ही बोज होता है लेकिन 12 वर्स के बाद विभिन्दकार्णों के तनाव का स्तर बढ़ने लगता है आप यहां देख चुके हैं और मैं लिख भी दिया हूं विकास परिपक्वता और सीखन की उपज है जब विकास होगा तो आदमी परिपक्व बनेगा फिर उसमें सीखने का इच्छा जागेगा पुर परस्तिकाल से लेकर जन्म तक विकास के लिए परिपक्वता ज्यादा महट्दु पुर्ण है ठीक है लेकिन जन्म के जन्म लेने के बाद विकास पर सिक्षन या सीखने का काफी परभाव पड़ता है जैसे कि आप देखे होंगे जन्म लेने के बाद जो है उसको सिक्षन या सीखने का काफी परभाव पड़ता है आप किसी बच्चे को देखे होंगे वो जन्म लेने के पहले उस पे उतना बोज नहीं डालते हैं लेकिन जन्म लेने के बाद बच्चे को ये सिखाएंगे ये सिखाएंगे फलाना ढिमकाना कर के उस पे बहुत तरहे चीजों का बहुत असारे चीज है जो उस पर थोप दिये जाते हैं ठीक है तो इन सबी चीज़ों को याद रखें परिपक्वता जो की अनुवान सिक्ता पर निर्भर करता है जैसे कि अनुवान सिक्ता पर क्यों निर्भर करता है आप इस चीज को देखें आप सिंपल सा एक बात या एक लॉजिक आपको मैं बता देता हूं दोस्तों कि आपका व्यक्तित्व जैसा है ठीक है आपका व्यक्तित्व जैसा भी है यदि यही व्यक्तित्व के रह गए तो यही व्यक्तित्व आपके बच्चों में भी आ जाएगा यह चीज को हमेशा आप नोट करके रखें यदि आप दिन भर में 24 घंटे का दिन होता है इसमें आप जदी 15 घंटे की पढ़ाई करते हैं तो आगे जाकर जो आपका बच्चा भी होगा या संताने होगी आने वाले पीड़ियां होगी वो भी कहीं ने कहीं इस चीज पर ज़्यादा हावी रहेगा 15 नहीं तो हाँ वो तस्त जरूर करें हो सकता है इससे ज़्यादा भी करें तो परिपकता जो है वो पूरी तरह से अन्वान सकता पर निर्भर करता है इसलिए मैं आपको बताया है कंए आजकल के मापबाप अच्छा से सिखनी पातें जिखा नहीं पातें जान नहीं पातें कि आपके अंदर जो जी ज़य है और आपके बशे के अंदर को ट्रांसफर हो जाएंगी फिर वो जब बड़ा होगा तो आप ही बोलेंगे कि मैंने तो किया नहीं तो बच्चे ने यह कैसे सीख लिया यह नलायक है तो जी नहीं वो नलायक नहीं है वो आप ही सीख के आता है जिसको आप नलायक करते हैं वैसे तो देखें कि यदि आपका जो गुन था वो आपकी रखना किसी को बुरा लगे तो हम हाटली सौरी देखते हैं इसलिए यह एक चार दीवारी की तरह कारे करता है ठीक है अब बच्चे आपके मतलब गर्भा वस्था में हैं और आप उसको यह सब चीज गून सारे गून जो है उसको आप दे कर पहले से उसको भेज रहे हैं तो यह सारे जो है वो चार दीवारी की तरह हो जाती है यह बच्चे खुद सिकर ही आएंगे आगे बढ़ते हैं देखते हैं इसके अंदर उचित वातावरन मिलने पर अनुमान सिकता अंता सक्तियों का पुर्ण विकास संभव हो जाता है फिर से वही बात की गई है तो आप इ दिहान रखें आए देखते हैं विकास की अवस्था हैं विकास की जो अवस्था हैं दोस्तों वो मनवग्यानों के दवारा दस बताएं गई हैं विकास की जो आवस्था हैं मनवग्यानों के अनुसार उसको कितने बताएं गई है उसको टोटल दस बताएं गई जो इस कलास चैनल से आप डाउलोड कर सकते हैं सेर ज़रूर करें लाइक करें कमेंट करें थैंक्स फॉर लिस्निंग गॉड ब्लेस यू अल